दोस्तों, जब भी हम Print On demand की बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे दिमाग में क्वेश्चन जो उठता है वो ये होता है कि कौन सा डिज़ाइन सेल किया जाए, मतलब क्या वो डिज़ाइन होगा जिसको हम सेल करेंगे। तो आज इस वीडियो में मैं आपको कुछ ट्रेंडिंग डिज़ाइन के बारे में बताऊंगा, कौन से निश हैं जिसमें आप डील कर सकते हो, जिसमें आप सेल कर सकते हो। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, स्टेप बाय स्टेप मैं सारी चीज़ें आपको बताऊंगा और साथ में सिखाऊंगा कि कैसे एक ट्रेंडिंग डिज़ाइन की रिसर्च की जाए। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, कैसे आप POD के लिए एक ट्रेंडिंग Design Research करेंगे। स्वागत है आपका Digital Danish में, मैं हूं दानिश। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं पेट की। ये एक ऐसा निश है जो मतलब बहुत ज़्यादा एक बहुत बड़ी मार्केट है अपने आप में, क्योंकि ऑल ओवर वर्ल्ड दो ऐसे पेट हैं जो कि घरों में पाले जाते हैं, डॉग और कैट। तो नॉर्मली हर घर में या फिर हर दूसरे तीसरे घर में आपको देखने को मिल जाएगा एक अच्छा डॉग और एक अच्छी सी कैट। तो ये जो डॉग लवर होते हैं ये बहुत ज़्यादा अपने पेट्स को लाइक करते हैं और इससे रिलेटेड प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, इससे रिलेटेड टी शर्ट्स वो पहनना चाहते हैं, क्योंकि उनका जो लव होता है ना वो अपने पेट के लिए बहुत डीप होता है। तो कैट लवर्स के लिए आप टी शर्ट्स बना सकते हो, आप डॉग लवर्स के लिए टी शर्ट्स बना सकते हो, नए नए आप उसमें डिज़ाइन बना सकते हो, नए नए आप उसमें क्वेट्स यूज़ कर सकते हो, नई नई टैगलाइंस यूज़ कर सकते हो और अपने डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हो। दूसरा जो यहाँ पर निश है वो है मोटिवेशंस, चाहे वो स्पोर्ट्स से रिलेटेड हो चाहे जिम से रिलेटेड हो। आज की डेट में जैसा आपने देखा होगा सब लोग घर पे हैं, लॉकडाउन है, तो जिम का एक ज़्यादा ही क्रेज़ है, लोग फिट रहना चाहते हैं। वो जिम तो ओपन है नहीं, तो लोग फिटनेस के लिए बहुत ज़्यादा एक डेडिकेटेड हैं, तो वो लोग घर पे ही कुछ ना कुछ एक्सरसाइज कर रहे हैं और उसी से रिलेटेड वो निश को भी फाइंड आउट कर रहे हैं। तो ये एक ऐसा निश है जिसमें आप कोई भी प्रोडक्ट सेल कर सकते हो। इवन अगर आप POD में भी डील करते हो तो टी शर्ट भी आप जिम से रिलेटेड बना सकते हो, अपनी टैगलाइन डाल सकते हो, कुछ भी कैची लाइन डाल सकते हो उसमें, और वो हिंदी लैंग्वेज में हो या इंग्लिश लैंग्वेज में हो, आप किसी भी लैंग्वेज में उसकी टी शर्ट को डिज़ाइन कर सकते हो और उसको सेल कर सकते हो। और जो तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट निश है वो है गेम। जी हाँ, गेमिंग की मैं बात कर रहा हूँ क्योंकि गेमिंग लवर बहुत ज़्यादा हैं, जितने भी नौजवान हैं या टीनेजर्स हैं या फिर ट्वेंटी फाइव या थर्टी बिलो जितने भी लोग हैं वो गेमिंग बहुत करते हैं, मतलब ऑनलाइन गेम्स खेलते हैं, वो ऑनलाइन गेम खेलना पसंद करते हैं और बहुत ज़्यादा मतलब उनके अंदर डेडिकेशन देखा है। अगर हम पबजी की बात कर लें, जैसे मैंने आपको पिछली वीडियो में भी दिखाया था कि पबजी की टी शर्ट मैंने सेल की थी, कैंपेन बना के दिखाया था कंप्लीट। तो ये एक ऐसा निश है जो कि बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है इस टाइम, बहुत लोग मतलब इसके लिए पागल हैं। तो इसके जब आप अच्छे से डिज़ाइन बनाओगे इससे रिलेटेड टी शर्ट्स पे तो वो डेफिनेटली सेल होने वाला है। वो वो चीज़ मैंने आपको दिखा भी रखी है अपनी प्रीवियस वीडियो में। तो दोस्तों ये जो POD की सीरीज़ चल रही है इसी को कंटिन्यू करने के लिए मैंने सोचा है कि आपके लिए कुछ स्पेशल किया जाए और मैंने ये सोचा है कि आपको POD की एक कंप्लीट ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाई जाए जिसमें सारा बिजनेस मॉड्यूल बताया जाए, पूरा ए टू जेड कैसे आप प्रॉफिटेबल हो सकते हो, कैसे डिज़ाइन सेल कर सकते हो, कैसे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है रिटर्न, रिटर्न को आप आरटीओ को कैसे हैंडल करोगे, कैसे डिज़ाइन सेल करोगे, ये सारे टॉपिक मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ एक वेबिनार के थ्रू। तो उस वेबिनार का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जल्दी से जाके अपनी सीट बुक कर लो। और ये वेबिनार बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है अगर आप पीओडी में बिजनेस करना चाहते हो, अगर आप पीओडी इंडिया में करना चाहते हो तो इस वेबिनार में आप रजिस्ट्रेशन करवा लो, अपनी सीट बुक करा लो, क्योंकि ये वेबिनार एक कंप्लीट पीओडी ट्रेनिंग होने वाली है। तो दोस्तों ये कुछ ऐसे निश थे जिसमें आप डील कर सकते हो। और अब चलते हैं मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पर और मैं आपको बताता हूं कि कैसे हम एक ट्रेंडिंग डिज़ाइन सर्च करेंगे। हाँ, पीओडी में कैसे हमें डिज़ाइन के लिए रिसर्च करनी है, क्या मार्केट में ट्रेंड चल रहा है वो जानेंगे। तो सीधे चलते हैं मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पर। हेलो दोस्तों, तो अभी हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर और आप जैसे देख सकते हो मैंने आपके लिए ओपन किया हुआ है अमेज़न डॉट इन। क्योंकि हम print on demand India की बात कर रहे हैं तो इसीलिए मैंने अमेज़न डॉट इन को ओपन कर दिया है। तो सबसे पहले और सबसे बड़े सेलर पे हम जाएंगे, वो है अमेज़ॉन, जैसे कि आप सब लोग जानते ही हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम सर्च करेंगे, तो जैसे ही हम printed T shirts for man डालेंगे तो ये हमें कुछ इस तरीके से डिज़ाइन मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। ये अभी क्या है, अमेज़ॉन पे ये डिज़ाइन अवेलेबल हैं और अभी हम चलेंगे कि कौन से डिज़ाइन सेल हो रहे हैं, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हो ये इस तरीके के कुछ डिज़ाइन है। आपको क्या करना है, इन डिज़ाइन को देखना है और अपनी क्रिएटिविटी डालनी है साथ में। जैसे सॉरी I am late, ये आप डिज़ाइन देख सकते हो, ये काफ़ी ट्रेंडिंग में है आजकल। स्माइली डिज़ाइन भी काफ़ी सही चल रहा है। एवेंजर का ए हमेशा चलता ही है ये, तो ये चीज़ भी बहुत सही है। तो इनसे इंस्पायर होकर आप अपने डिज़ाइन बना सकते हो, अपनी कोटेशन लिख सकते हो, अपने इमोजीज़ यूज़ कर सकते हो, अपने पीएनजी फाइल मतलब पीएनजी आर्ट क्लिप यूज़ कर सकते हो, कोई भी इमेज यूज़ कर सकते हो, ठीक है। कोटेशन आप डाल सकते हो, मोटिवेशन कोटेशन डाल सकते हो। तो ये डिज़ाइन मतलब इस तरीके से आपको आइडिया मिल जाएगा कि मार्केट में किस तरीके के डिज़ाइन सेल हो रहे हैं। तो अभी क्या है, अभी मैंने ओपन किया है अमेजॉन बेस्ट सेलर, ठीक है। अब यहाँ देख लेते हैं कि यहाँ पर क्या डिज़ाइन ट्रेंड हो रहे हैं और सबसे ज़्यादा किस टाइप के डिज़ाइन सेल हो रहे हैं, ठीक है, अमेजॉन पे। तो उसके लिए हम आएंगे क्लोथिंग एंड एसेसरीज़ में, मेंस पे क्लिक कर देंगे और टी शर्ट पे क्लिक कर देंगे। तो अब आपको पता चलेगा कि टी शर्ट की कैटेगरी में किस तरीके की टी शर्ट सेल हो रही है और उस पर मतलब प्रिंट अगर है तो प्रिंट किस टाइप का है और प्लेन है तो प्लेन किस टाइप की। तो आप देख सकते हो यहाँ पर पोलो टी शर्ट है और ये राउंड नेक टी शर्ट है। तो ये कुछ प्रिंटेड डिज़ाइन है, आप देख सकते हो यहाँ पर प्रिंट टी शर्ट किस तरीके की सेल हो रही है। एवेंजर्स भी काफ़ी अच्छा मतलब अभी चल रहा है, एवेंजर्स का ए, इस तरीके से भी आप टी शर्ट सेल कर सकते हो। चलिए, ये तो मैंने बात की कैटेगरी में बेस्ट सेलर कौन सा है और किस तरीके की टी शर्ट सेल हो रही हैं, ठीक है। ज़्यादातर प्लेन टी शर्ट है और डिज़ाइन में जो टी शर्ट है, प्रिंटेड टी शर्ट है, वो मैंने आपको दिखा दी। एक बार हम सर्च कर लेते हैं अमेजोन पे ही प्रिंटेड टी शर्ट।
टी शर्ट फॉर मैन, तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से डिज़ाइन देखने को मिल जाएंगे। ये अभी अमेज़ॉन पे सेल हो रहे हैं डिज़ाइन, और आप देख सकते हो। इन डिज़ाइन से इंस्पायर होकर आप अपने डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हो और बना सकते हो। ये अमेज़ॉन की बात कर रहा हूँ मैं। चलिए अब दूसरी बड़ी वेबसाइट की बात करते हैं जो कि मर्चेंडाइज में डील करती है, टी शर्ट सेल करती है, बेवकूफ़ डॉट कॉम। तो यहाँ भी आपको बहुत अच्छे अच्छे डिज़ाइन देखने को मिल जाएंगे। जैसे अभी रक्षाबंधन आने वाला है तो उससे रिलेटेड यहाँ पर इनका एक कैटेगरी इन्होंने शो कर दी है। तो ये रक्षाबंधन से रिलेटेड आपको यहाँ पर डिज़ाइन मिल जाएंगे। दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखनी है कि किसी भी वेबसाइट का कोई भी डिज़ाइन कॉपी मत करना, कॉपीराइट होता है, आपको डिज़ाइन डिलीट करना पड़ जाएगा, आपके ऊपर केस भी हो सकता है। तो सिर्फ यहाँ से इंस्पायर होके अपनी क्रिएटिविटी डालनी है आपको, यहाँ से इंस्पायर होके डिज़ाइन बनाना है, ठीक है। यहाँ से आइडिया लेना है, मतलब इन शॉर्ट कि मार्केट में क्या चल रहा है, किस तरीके से डिज़ाइन सेल हो रहे हैं, लोग किस तरीके से डिज़ाइन बना रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से भी आप अपने डिज़ाइन बना सकते हो। एक बार मैं टी शर्ट्स में दिखा देता हूँ आपको ये लोग किस तरीके से सेल कर रहे हैं। तो यहाँ से आपको एक अच्छा आइडिया मिल जाएगा टी शर्ट डिज़ाइनिंग का। तो तीसरी जो वेबसाइट है वो स्प्रेड टी शर्ट डॉट कॉम, और यहाँ पर दो तरीके हैं, आप अपने डिज़ाइन क्रिएट भी कर सकते हो और शॉप भी कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको इंटरनेशनल लेवल के डिज़ाइन मिल जाएंगे और एज वेल एज आपको इंडिया में भी क्या चल रहा है वो भी पता चल जाएगा। तो सबसे पहले चलते हैं इसकी शॉप पे, और शॉप में मेंस पे चल के टी शर्ट पे क्लिक कर लेते हैं, तो हमें आइडिया मिल जाएगा किस तरीके के डिज़ाइन इंटरनेशनल लेवल पे सेल हो रहे हैं और आपको आइडिया मिल जाएगा कि इंडिया में क्या सेल हो रहा है। तो आप देख सकते हो ये बहुत सारे डिज़ाइन हैं, आपको कंप्लीट एक डिज़ाइन की पिक्चर भी मिल जाएगी और टी शर्ट पे वो कैसा मॉक दिख रहा है वो भी पता चल जाएगा। कॉपी नहीं करना है, बार बार मैं आपको बोल रहा हूँ कि कॉपी नहीं करना है, आपको सिर्फ आइडिया लेना है और अपने नए डिज़ाइन बनाने हैं। चलिए ये तो इंटरनेशनल डिज़ाइन थे। अब मैं इसी में अगर हिंदी डाल दूं तो आप देख सकते हो ये बहुत सारे डिज़ाइन हिंदी में आ जाएंगे। तो हम इंडिया में ये डिज़ाइन यूज़ कर सकते हैं, इससे रिलेटेड हम अपने बना सकते हैं डिज़ाइन। अभी इस टाइप के डिज़ाइन काफ़ी चल रहे हैं। अभी पंद्रह अगस्त आ रही है तो पंद्रह अगस्त से रिलेटेड जो अपना इंडियन फ्लैग बहुत चलता है टी शर्ट्स पे, या फिर कोई भी एक देशभक्ति का आप स्लोगन डाल सकते हो, काफ़ी ये ट्रेंडिंग रहता है, तो लोग इनको भी यूज़ करते हैं और इनको भी ख़रीदते हैं।
जैसे ये एक मैप हो गया अपना इंडिया का, विद फ्लैग मैप हो गया। आपको ये देखना है क्या सीज़न है, क्या फेस्टिवल है, उसी के अकॉर्डिंग डिज़ाइन क्रिएट करना है, क्योंकि ये चेंज होता रहता है और नए डिज़ाइन आते रहते हैं। सबसे अच्छी बात पीओडी में यह है कि आपको टी शर्ट डिज़ाइन करनी है, आपको टी शर्ट प्रिंट नहीं करनी है। आप डिज़ाइन कर सकते हो और एन नंबर ऑफ डिज़ाइन कर सकते हो, जो भी ट्रेंडिंग आपका डिज़ाइन मिल जाता है आपको, और उसके साथ आप स्केल अप कर सकते हो अपना बिजनेस। चलिए, कुछ वीडियो में कमेंट्स आए थे कि सर आप फ्लिपकार्ट से रिलेटेड कुछ रिसर्च नहीं बताते, तो ये भी एक बहुत बड़ा सेलर है इंडिया का। तो आज बात कर लेते हैं फ्लिपकार्ट की। फ्लिपकार्ट में मैंने प्रिंटेड टी शर्ट का ये कीवर्ड डाल दिया है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से डिज़ाइन आपको मिल जाएंगे। फ्लिपकार्ट पे फिलहाल इस तरीके से डिज़ाइन सेल हो रहे हैं। देखो ये एक बाइक से रिलेटेड है, ये मोटर बाइक से, रॉयल इनफील्ड, और ऐसे लगते हैं ये। मतलब आप यहाँ से आइडिया ले सकते हो, कोटेशन डाल सकते हो, टैगलाइन डाल सकते हो, जो बड़े बड़े यूट्यूबर टैगलाइन यूज़ करते हैं वो आप डाल सकते हो इसमें अपने डिज़ाइन में, और अपनी क्रिएटिविटी डाल के उसको अपने अकॉर्डिंग डिज़ाइन कर सकते हो। टिकटॉक ये तो ख़त्म ही हो चुका है फ़िलहाल इंडिया में, तो आने वाले टाइम में पता नहीं आएगा या नहीं आएगा वापस। फ़िलहाल ये डिज़ाइन अभी इंडिया में जो बड़े बड़े ई कॉमर्स एलिफेंट हैं, जिनको हम बड़े हाथी कह सकते हैं ई कॉमर्स का, वो लोग ये डिज़ाइन सेल कर रहे हैं। आप इनसे इंस्पायर होकर अपने डिज़ाइन बना सकते हो। जितनी ज़्यादा रिसर्च कर लोगे, जितनी ज़्यादा क्रिएटिविटी डाल दोगे अपने डिज़ाइंस में, उतने ही ज़्यादा आपके चांसेस हैं आपको विनिंग डिज़ाइन मिल जाए। उसके साथ आप अपना स्टोर स्केल अप कर सकते हो और अपनी ज़्यादा से ज़्यादा सेल जनरेट कर सकते हो। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपकी समझ में आ चुका होगा कि मार्केट में क्या ट्रेंड चल रहा है, किस निश में आप डील कर सकते हो, कौन सा निश आपके लिए इजी है, किस निश में आपका इंटरेस्ट ज़्यादा है जिसमें आप ज़्यादा सोच सकते हो, ज़्यादा क्रिएटिविटी डाल सकते हो, किस निश में आपका इंटरेस्ट ऐसा है जिसमें आपका माइंड अच्छा रन करेगा। तो ये तो थे Design Research करने का तरीका, और इससे आप इंस्पायर होके अपने डिज़ाइन बना सकते हो। दोस्तों मैं आपको यहाँ पर फिर से बता दूं कि आपको डिज़ाइन कॉपी नहीं करने हैं, आप उनसे इंस्पायर होके अपने डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हो, अपनी क्रिएटिविटी को वहाँ पर शो कर सकते हो। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।